Hi guys, welcome to another episode of current affairs. आज की तारीख है 23 फरवरी 2021। हमारे दो चैनल्स हैं पिनेकल और Frontier IAS, और अगर अभी तक आपने इन चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही साथ इस बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दो वेबसाइट्स हैं S S C G L Pinnacle dot com और बलजीत ढाका डॉट कॉम, इन दोनों को visit करना बिल्कुल ना भूलिएगा। और ये सेशन दोनों चैनल्स पर सुबह चार बजे अवेलेबल हो जाता है। साथ ही साथ for daily videos, PDF and monthly magazine आप हमारे टेलीग्राम हैंडल्स Frontier IAS और S S C G L Pinnacle online को ज्वाइन जरूर करें। स्टार्ट करेंगे प्रीवियस क्विज के साथ। मैंने आपसे पहला क्वेश्चन पूछा था कि केंद्रीय मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश में अटल पर्यावरण भवन का अनावरण किया है? तो इसका सही जवाब था लक्षद्वीप। और दूसरा क्वेश्चन पूछा था कि 2021 ऑस्ट्रेलियन ओपन के महिला एकल फाइनल का खिताब किसने जीता है? तो इसका सही जवाब था नाओमी ओसाका। स्टार्ट करेंगे फर्स्ट क्वेश्चन देखो आज के सेशन का। ऑस्ट्रेलियाई ओपन पुरुष एकल खिताब 2021 किसने जीता है? इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी नोवाक जोकोविच। तो टेनिस में गत चैंपियन यानी डिफेंडिंग चैंपियन नोवाक जोकोविच ने डैनियल मेडवेडेव को हराकर अपना ऑस्ट्रेलियन ओपन खिताब जीता है। यह उनका नौवां ऑस्ट्रेलियन ओपन और अठारहवां ग्रैंड स्लैम खिताब है। यह उन्हें तस्वीर में देखिए, इवान डोडिग और फिलिप पोलासेक ने जॉस सिलिसबरी और राजीव राम को हराकर ऑस्ट्रेलियन ओपन का पुरुष युगल खिताब जीता है। यह एक जोड़ी के रूप में उनकी पहली ग्रैंड स्लैम जीत थी। यहाँ पर एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन की बात करें, आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखना। पहला ऑस्ट्रेलियाई ओपन पुरुष 1905 में मेलबर्न में खेला गया था। 1922 में पहला ऑस्ट्रेलियाई ओपन महिला खेला गया था। अगला क्वेश्चन देखो, भारत के पहले डिजिटल विश्वविद्यालय का उद्घाटन किस राज्य में किया गया है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी केरल। तो राज्यपाल यानी गवर्नर आरिफ मोहम्मद खान ने वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से देश के पहले डिजिटल विश्वविद्यालय का उद्घाटन किया है। डिजिटल विश्वविद्यालय कृत्रिम बुद्धिमत्ता यानी artificial intelligence, blockchain, data analytics और अन्य डिजिटल परिवर्तन पाठ्यक्रमों के माध्यम से बौद्धिक समर्थन प्रदान करेगा। यहाँ तस्वीर में देखिए, डिजिटल यूनिवर्सिटी की स्थापना दो दशक पुराने भारतीय सूचना प्रौद्योगिकी और प्रबंधन केरल यानी Indian Institute of Information Technology and Management Kerala, Kerala सरकार द्वारा स्थापित आईटी के क्षेत्र में उत्कृष्टता केंद्र द्वारा की गई है। यहाँ पर एक क्विक रिवीजन की बात करें तो प्रधानमंत्री मोदी ने किस राज्य में भारत के पहले अंतर्राष्ट्रीय क्रूज टर्मिनल का उद्घाटन किया है? तो इसका सही जवाब था केरल। बात करें यहाँ पर केरला की तो इसके डैम्स और रिवर्स में आता है Mulla Periyar dam Periyar, Idukki dam Periyar और काकी डैम काकी।
नेशनल पार्क्स में आता है Anamudi Shola national park, Mathikettan Shola national park, Pampadum Shola national park और पेरियार नेशनल पार्क। केरला की कैपिटल है तिरुवनंतपुरम, गवर्नर है आरिफ मोहम्मद खान और चीफ मिनिस्टर है पिनारई विजयन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, किस राज्य के अनंतपुरमु जिले को प्रधानमंत्री किसान राष्ट्रीय पुरस्कार के लिए चुना गया है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, आंध्र प्रदेश। तो आंध्र प्रदेश के अनंतपुरमु जिले को प्रधानमंत्री किसान राष्ट्रीय पुरस्कार के लिए चुना गया है। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि के तहत लाभार्थियों का 99.6% भौतिक सत्यापन यानी फिजिकल वेरिफिकेशन पूरा करने को लेकर जिले को यह पुरस्कार दिया जाएगा। जिला अधिकारी यानी डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर जी चंद्रुतु को 24 फरवरी को नई दिल्ली में आयोजित एक कार्यक्रम में यह पुरस्कार प्रदान किया जाएगा। केंद्रीय कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय के निर्देश पर पात्रता यानी एलिजिबिलिटी और वास्तविकता यानी रियलिटी का निर्धारण करने के लिए भौतिक सत्यापन के वास्ते पाँच प्रतिशत लाभार्थियों को बिना किसी क्रम के चुना गया था। बात करें यहाँ पर आंध्र प्रदेश की तो इसके डैम्स और रिवर्स में आता है Srisailam dam Krishna, Somasila dam Penna और Polavaram project Godavari. National parks और वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज में आता है Papikonda national park, Srisailam tiger reserve और Pulicat lake bird sanctuary. Andhra Pradesh की कैपिटल है अमरावती, सीएम है वाई एस जगनमोहन रेड्डी और गवर्नर है बिस्वभूषण हरीशचंद्रन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, मध्य प्रदेश के किस जिले का नाम बदलकर नर्मदापुरम रखा गया है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, होशंगाबाद। तो मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने नर्मदा जयंती कार्यक्रम यानी 19 फरवरी के दिन होशंगाबाद जिले का नाम बदलकर नर्मदापुरम करने की घोषणा की है। मालवा होशंग शाह के 15वीं शताब्दी के सुल्तान के बाद इसे होशंगाबाद नाम दिया गया था। 22 साल से होशंगाबाद जिले का नाम नर्मदापुरम रखने की मांग की जा रही थी। अगला क्वेश्चन देखो, दूसरे खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2021 की मेजबानी कौन सा राज्य करेगा? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, कर्नाटक। तो दूसरे खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2021 की मेजबानी कर्नाटक करेगा। एसोसिएशन ऑफ इंडियन यूनिवर्सिटीज यानी एआईयू के साथ साझेदारी में बेंगलुरु की जैन यूनिवर्सिटी और राज्य के अन्य स्थानों में खेल आयोजित किए जाएंगे। खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स देश का सबसे बड़ा विश्वविद्यालय खेल है और इसका उद्देश्य खेल प्रतिभाओं का विकास करना है। यहाँ तस्वीर में देखिए और यहाँ पर एक क्विक रिवीजन की बात करें तो इसका पहला संस्करण फरवरी 2020 में भुवनेश्वर में आयोजित किया गया था। हरियाणा 2021 खेलो इंडिया यूथ गेम्स के चौथे संस्करण की मेजबानी करेगा। बात करें यहाँ पर कर्नाटका की तो इसके डैम्स और रिवर्स में आता है कृष्णा राजा सागर कावेरी, तुंगभद्रा डैम तुंगभद्रा और अलमाटी डैम कृष्णा। नेशनल पार्क्स में आता है Nagarhole national park, Anshi national park और बनरघटा नेशनल पार्क। कर्नाटका की कैपिटल है बेंगलुरु, गवर्नर है वाजूभाई वाला और चीफ मिनिस्टर है बी एस येदियुरप्पा।
यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स में आता है हम्पी मॉन्यूमेंट्स और पत्तडकल मॉन्यूमेंट्स। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश ने कार्बन पद चिन्ह का आकलन करने के लिए एक mobile application carbon watch launch की है? इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, चंडीगढ़। तो चंडीगढ़ कार्बन पद चिन्ह का आकलन करने के लिए mobile application carbon watch launch करने वाला भारत का पहला राज्य केंद्र शासित प्रदेश बन गया है। एप्लीकेशन को एंड्रॉयड स्मार्ट सेल फोन में एक क्यूआर कोड के माध्यम से डाउनलोड किया जा सकता है। यह मोबाइल एप्लीकेशन कार्बन पदचिन्ह को कम करने के तरीकों का सुझाव देगा। यह ऐप पर्यावरण विभाग चंडीगढ़ प्रशासन द्वारा विकसित किया गया है। किसी संस्था द्वारा किया गया कुल कार्बन उत्सर्जन यानी टोटल कार्बन एमिशंस को कार्बन फुटप्रिंट कहा जाता है। यह उत्सर्जन कार्बन डाइऑक्साइड या ग्रीन हाउस गैसों के रूप में होता है। अगला क्वेश्चन देखो, Yuva Bharat the heroes of today पुस्तक किसने लिखी है? तो इसका सही जवाब है option number B, Daivir Singh Bhandari. तो ब्लूम्सबरी द्वारा प्रकाशित Yuva Bharat the heroes of today नामक पुस्तक फ़िल्म निर्माता उद्यमी दैवीर सिंह भंडारी द्वारा लिखी गई है। इसमें भारत के 60 से अधिक प्रख्यात युवा हस्तियों की जीवन यात्रा को दर्शाया गया है। यहाँ तस्वीर में देखिए, इस पुस्तक में अभिनेता राजकुमार राव, खेल मंत्री किरेन रिजिजू, ओलंपिक स्वर्ण पदक विजेता अभिनव बिंद्रा, त्रिपुरा के मुख्यमंत्री बिप्लब देब, भाजपा सांसद तेजस्वी सूर्या और ओयो के संस्थापक रितेश अग्रवाल सहित प्रसिद्ध हस्तियों की प्रेरक कहानियां शामिल हैं। अगला क्वेश्चन देखो, सानिया मिर्जा के बाद किस भारतीय टेनिस खिलाड़ी को डब्ल्यूटीए रैंकिंग डबल्स में शीर्ष 100 में रखा गया है? तो इसका सही जवाब है option number B, Ankita Raina. तो हाल ही में भारत की अंकिता रैना ने डब्ल्यूटीए का खिताब हासिल किया है। मेलबर्न में फिलिप द्वारा ट्रॉफी में उन्होंने रूस की कामिला राखीमोवा के साथ युगल स्पर्धा का खिताब जीता। छह बार ग्रैंड स्लैम चैंपियन रही सानिया मिर्जा के बाद अंकिता युगल में शीर्ष सौ में जगह बनाने वाली केवल दूसरी खिलाड़ी बन गई। अंकिता कामिला की जोड़ी ने फाइनल में रूस की अन्ना ब्लिनकोवा और एनास्तासिया पोटापोवा को हराया। अगला क्वेश्चन देखो, किस राज्य ने पर्यटन क्षेत्र में होटल को उद्योग का दर्जा देने का फैसला किया है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, कर्नाटक। तो कर्नाटक राज्य सरकार ने होटल व्यवसाय को उद्योग का दर्जा देने का फैसला किया है। पर्यटन क्षेत्र के होटल उद्योगों के लिए सब्सिडी और अन्य कर लागू किए गए हैं। अब यहाँ आपको ध्यान रखना है कि इससे पहले होटलों को व्यावसायिक प्रतिष्ठान यानी कॉमर्शियल एस्टैब्लिशमेंट्स माना जाता था, ना कि औद्योगिक इकाइयां। इन होटलों के लिए सब्सिडी और अन्य लाभ अप्रैल 2021 से शुरू होने वाली पांच साल की अवधि के लिए लागू होंगे। यहाँ पर एक क्विक रिवीजन की बात करें तो कर्नाटक का थर्टी फर्स्ट डिस्ट्रिक्ट है विजयनगर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, वार्षिक लोक कला त्योहार उत्सवम किस राज्य में मनाया जाता है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, केरल। तो वार्षिक लोक कला त्योहार उत्सवम केरल राज्य में मनाया जाता है।
हाल ही में उत्सवम 2021 के तेरहवें संस्करण का मेजबान केरल राज्य है। सात दिवसीय वार्षिक सांस्कृतिक उत्सव उत्सवम 2021 20 फरवरी को शुरू हुआ है। इसका आयोजन केरल पर्यटन द्वारा केरल लोकगीत अकादमी और भारत भवन और जिला पर्यटन संवर्धन परिषद यानी डिस्ट्रिक्ट टूरिज्म प्रमोशन काउंसिल द्वारा किया गया है। यह महोत्सव पूरे केरल में 30 स्थानों में केरल की समृद्ध और विविध लोक और अनुष्ठानिक कला परंपराओं यानी रिचुअल आर्ट ट्रेडिशंस को जीवंत करता है। यहाँ पर एक क्विक रिवीजन की बात करें तो 47 खजुराहो डांस फेस्टिवल मध्य प्रदेश में आयोजित किया गया। बात कर लेते हैं आज के सेशन की क्विक समरी की। तो Australian Open men's single title 2021 Novak जोकोविच ने जीता है। इंडियाज फर्स्ट डिजिटल यूनिवर्सिटी का उद्घाटन केरला में किया गया। आंध्र प्रदेश के अनंतपुरम डिस्ट्रिक्ट को पीएम किसान नेशनल अवार्ड के लिए चुना गया है। मध्य प्रदेश के होशंगाबाद जिले का नाम बदलकर नर्मदापुरम कर दिया गया है। दूसरे खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2021 की मेजबानी कर्नाटका करेगा। Carbon watch mobile application Chandigarh ने लॉन्च किया है। Yuva Bharat the heroes of today book Devir Singh Bhandari ने लिखी है। डब्ल्यू टी ए रैंकिंग्स डबल्स में टॉप हंड्रेड में अंकिता रैना शामिल हो गई हैं। कर्नाटका सरकार ने होटल्स को इंडस्ट्री स्टेटस देने का डिसाइड किया है और फोक आर्ट फेस्टिवल उत्सवम केरला में मनाया जाता है। बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विज फॉर द डे की। आपका पहला क्वेश्चन है, दूसरे खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2021 की मेजबानी कौन सा राज्य करेगा? और आपका दूसरा क्वेश्चन है, ऑस्ट्रेलियाई ओपन पुरुष एकल खिताब 2021 किसने जीता है? इन दोनों क्वेश्चंस का आंसर आपको नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर करना है। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही साथ इस बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दोनों वेबसाइट्स और टेलीग्राम हैंडल्स को ज्वाइन जरूर करना है। Thank you so much.